छत्रसाल स्टेडियम में जूनियर गोल्ड मेडलिस्ट पहलवान सागर राणा की हत्या के मामले में पिछले करीब 20 दिन से फरार चल रहे दो बार के ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार को आखिरकार दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। कोर्ट ने सुशील कुमार को छह दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। ऐसे में हर किसी के मन में ये सवाल है कि आखिर दो बार के ओलंपिक पदक विजेता पहलवान ने क्यों अपने ही साथी पहलवान की हत्या की, जिसकी वजह से उसे न केवल मुंह छिपाकर घूमना पड़ रहा है बल्कि 20 दिन तक पुलिस से लुकाछिपी का खेल भी खेलना पड़ा। दरअसल पूरा मामला वर्चस्व की लड़ाई का है। दो बार के ओलंपिक पदक विजेता पहलवान सुशील कुमार जिस छत्रसाल स्टेडियम में पहलवानों को कोचिंग देते थे, वहीं पहलवान सागर राणा भी प्रैक्टिस करता था। यही नहीं पहलवान सागर राणा पहलवान सुशील कुमार की पत्नी के फ्लैट में किराए पर रहता था और पिछले कुछ महीनों से किराया भी नहीं दे रहा था। साथ ही ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार को ज्यादा महत्व भी नहीं देता था। दो बार के ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार को इसी बात की टीस थी, लिहाजा उसने अपने साथी पहलवानों के साथ सागर को सबक सिखाने का प्लान बनाया और 4 मई की देर रात दिल्ली के मॉडल टाउन थाने के इलाके में सुशील और उनके साथियों ने उसके फ्लैट से पहले सागर और उसके दोस्तों को हथियारों के बल पर किडनैप किया, फिर छत्रसाल स्टेडियम में ले जाकर उनकी पिटाई की। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस को स्टेडियम का एक सीसीटीवी फुटेज भी हाथ लगा है। इसमें सुशील हॉकी स्टिक से सागर और उसके साथियों को मारते दिख रहे हैं। पुलिस की माने तो छत्रसाल स्टेडियम के पार्किंग एरिया में पहलवान के दो गुटों में झड़प के दौरान फायरिंग भी हुई। इसमें पांच पहलवान जख्मी हो गए थे। इनमें सागर के साथ उसका साथी सोनू, अमित कुमार और दो अन्य पहलवान शामिल थे। दिल्ली पुलिस के सूत्रों के मुताबिक मृतक सागर की पिटाई के दौरान उसका वीडियो भी बनाया गया था। वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आरोपी सुशील कुमार का उसके सर्किट में प्रभाव बना रहे और कोई उसका विरोध न कर सके। जानकारी के मुताबिक सुशील ने प्रिंस से पिटाई का वीडियो बनाने को कहा था, लेकिन इसी दौरान सागर की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि सागर दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल का बेटा था। सुशील कुमार से उसके झगड़े का कारण वर्चस्व की लड़ाई और प्रॉपर्टी विवाद था। सागर और उसके दोस्त जिस फ्लैट में रहते थे, सुशील उसे खाली करने का दबाव बना रहे थे, क्योंकि सागर उसका किराया नहीं दे रहा था। पुलिस की जांच में यह भी पता चला है कि सागर ने सुशील को खुलेआम बदमाश कह दिया था। सुशील इसलिए सागर से नाराज थे क्योंकि उनको लग रहा था कि सागर उनकी छवि खराब कर रहा है, इसलिए वह सागर को सबक सिखाना चाहता था। उसका इरादा मारपीट करना था, लेकिन सागर की मौत हो गई। पुलिस ने घटनास्थल से पांच गाड़ियों के अलावा एक लोडेड डबल बैरल गन और तीन जिंदा कारतूस भी बरामद किए थे। तभी से सुशील कुमार की तलाश की जा रही थी। उनकी गिरफ्तारी पर एक लाख रुपए का इनाम भी घोषित किया गया था। यहाँ आपको बता दें कि सुशील ने 2012 के लंदन ओलंपिक में सिल्वर और 2008 बीजिंग ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता था।